सो गाईज, वेलकम टू टेकड राओन और आज एक पर फिर से हम लोग हिस्ट्री क्रियेट करने जा रहे हैं क्योंकि आज हम लोग बनाने वाले हैं इंडिया का बिगेस्ट आइरन फार्म एक इतना बड़ा आइरन फार्म जो हिरो ब्राइन जैसे बड़े SMP को भी पावर कर सकता है यह अइरन फार्म हमें एक मिनट के अंदर 40 आइरन गोलम से भी जादा आइरन गोलम्स देने वाला है सो यार लास्ट एपिसोड में हमने कलेक्ट के थे पूरे थाउजन डिलाइटरास और इंडिया के अंदर एक बहुत बढ़ा रेकॉर्ड बना दिया था और गाइस उन डिलाइटरास की मदद से मैंने बहुत बड़ी 500 ब्लॉक्स की वाल बनाई थी आर्मर स्टैंड की जो की मेरे गेम को कर रही थी बहुत जादा लाग इसलिए आप लोग बेख पा रहे होंगे यहां पर अभी भी बहुत सारा गन पाउडर है दुबारा से हिखटा हो चुका है अब चलकर गाइस मैं आपको दिखाता हूं कि मैंने थाउजन डिलाइटरास आखिर रखकर कहां रखे हैं जल्धी से चलते हैं अपने स्टोरेज सेक्षन के अंदर ओर पर जाकर मैं आपको दिखाआता हूं थाउजन डिलाइटरास मैंने कैसे स्टोर करकर रखे हैं गाइस मैंने शलकर बॉक्सें के अंदर डालकर आप लोग देख सकते हैं, पूरे के पूरे शलकर बॉक्सें यहाँ पर रिलाइट राइटरा से भरे बड़े हैं, और गाइस पूरे थाउजन दिलाइटरास मैंने कुछ इस तरह से स्टोर कर रखें, और एक और सप्राइस है मैंने लिटरली इतने सारे rockets मना ली थे ना कि पूरे में यूज भी नहीं कर बाया अब भी तक rockets का पूरा भंडार बढ़ावा है मेरे पास आने वाले time में मैं इन rockets को पता नहीं यूज भी कर पाऊंगा या नहीं कर पाऊंगा अब सबसे पहले guys मैं अपनी pickaxe पर सिल्क टच लगा लेता हूँ मेरे पास एक सिल्क टच की enchanted book पड़ी हुई है जल्दी से मैं इसको apply कर लेता हूँ क्योंकि guys इसके बाद तुरंथ हम लोग बहुत सरे redstone की mining करने के लिए जाएंगे और उसके बाद उसे fortune 3 से collect करने वाला है क्योंकि यार इस build के लिए हमें बहुत सरे redstone की जरोथ पड़ने वाली है क्योंकि redstone engineering से भरा होने वाला है यह वाला build और उसी के साथ हमें काफी सारे iron की hoppers की form में जरोथ पड़ेगी और guys उसी के साथ साथ मैं deep slate से पूरा का पूरा build बनाने वाला हूँ deep slate की bricks का यूज करने वाला हूँ मैं तो मैंने सचा silk touch मैंने गलत apply कर लिया है बट फिर भी यार हम लोग collect कर लेंगे बड़ा मटसे बहुत सरा deep slate और यहां पर आप लोग देख सकते हो बारिश आ चुकी है मेरे खाल से थंडर स्टॉम आचुका है बड़ एनीवे जल्दी जलकर हम लोग अपनी माइनिंग शुरू करते हैं यहां पर आकर मैंने रेड्स्टों के लिए माइनिंग शुरू करती है और मैं silk touch की pickaxe को माइन कर रहा हूं तो पूरा block की farm में हम लोग को मिल रहा है बीच बीच में हम लोग कोबल सोन का यूज करेंगे और आप लोगों में से बहुत सारी लोगों ने कमेंट कर रहा था कि मैं अपने बिल्स को दिखने में थोड़ अच्छा पना हूं तो उसी बात को ध्यान में रखते हुए और यार स्विफिंग एस 3 की स्वाट से जब मैं स्पाइडर्स को मार रहा था ना तो इतनी आसानी से मर रही जी ना बस देखो यार साहरी की सारी स्पाइडर्स अल्मोस्ट मर भी चुकी है बस दो तीन स्वाइप के अंदर और मेरा लेवल लेखना भी कितनी तेजी से बढ जाने वाला है ना आप लोग बिकर चौंग जाने वाले हो तो पिकैक्स मेरी पूरी रिपेर हो चुकी है अब जारा लेवल बार देखो एकस्पी दिरे-दिरे करकर कलेक्ट हो रही है और मेरा लेवल बार कंटीनिसली बढ़ा रही है ऐसा लग रहा है एक स्ट्रेट लाइन मैंने एक फॉर्च्यून थ्री का विलेजर जो है बना कर रखावा है लाइब्रेडियन आप लोग देख सकते हैं इसके पास फॉर्च्यून थ्री की बोक है बट यह काफी सारे अमरेल्स में दे रहा है और मेरे पास एमरेल्स आइं खतम हो चुके है तो जल्दी से मैं जा दूसरा फार्मर डूड़ना पड़ेगा क्योंकि इनकी ट्रेड्स खतम हो चुकी है और मैंने यहां पर एक नया फार्मर बनाकर रेडी कर दिया अब लेट सो बसके पास कैरेक की ट्रेड्स है इसके पास अब मैंने फटा पट से ट्रेडिंग शुरू कर दिये अब हमारे प अब मैंने फॉर्चुन 3 की बुक खरीद लेते हैं और जल्दी से जाकर इसे एक पिकाक्स पर अपलाई कर देते हैं अब गाइस मेरे पास एक आयरन की बहुत ही ओपी पिकाक्स पड़ी हुई है वैसे प्लान तो डामन की पिकाक्स पर फॉर्चुन 3 लगाने का था बड़ ह अब मैंने पास इस पर इस वाली चेस्ट के अंदर रखी हुई है और इसके उपर आप लोग देख सकते हैं मेंदिंग और एफिशेंसी 5 लगा हुआ है यह हम लोग को गाईस एंड सिटी के अंदर से मिली ती और बहुत यह ओपी पिकाक्स है और मैंने लगा लिया इस पर इस इस फ्रीं अफडवाच से सारी के सारे और सब लोग माईन कर लेते हैं मेरे सारी डे दी सब्लोक को मैन करता है math soccer लोग कर क्या है So guys, मेरे पास भर भर की रेट सोन इखटा हो चुका है, शायद इतना जिसकी मुझे कभी जरोज में नहीं पढ़ने वाली है अब फड़ा बट से अपना आयरन पाम जल्दी से बनाना शुरू करते हैं So मैंने आयरन पाम बनाना शुरू कर दिया और उसके लिए मैंने लोकेशन रखी अपने सीक्रेट शुगर केन पाम के पास वाली और यहाँ पर काफी सारा एरिया मैंने क्लियर करना शुरू कर दिया है क्योंकि यार हमारा इंडिया का बिगेस आइरन फार्म होने वाला है तो उसके लिए जगा भी तो साधा चाहिए होगी न और गाइस से मैं अपने बेस से दूर इसले बना रहा हूं क्योंकि अपने बेस वाले विलेजर्स इसके साथ में इंटरफेयर ना कर सके और आइरन गोल गाइस बहुत ही घटियाड रेट्स हैं बहुत ही कमन सी चीज़ें जो हमें कहीं भी मिल सकते हैं जल्दी से मार देता हूं पतान यार इसके लामास भी हम पर हमला करना शुरू कर देते हैं और यहां पर मैंने लामास को भी निप्टा दिया है यह फार्म ग्राउंड से 10-15 उपर की तरफ होने वाला है जिससे आरें गोलम नीचे ग्राउंड पर स्पॉन ना हो और मैंने यहां पर 15 टेंपरेटी ब्लॉक्स लगाने शुरू करती हैं अब फड़ा पट से मैं अपना रेड्स्टोन का सर्केट बनाना शुरू कर देता हूं गाइस इसमें बहुत ही ज होंगे उनमें सिगनल भेजने के लिए तो जल्दी से में पूरा विल्ड कंप्लीट कर लेता हूं पल्स एक्सेंडर का सर्केट काफी कॉंप्लेक्स होता है इसलिए मैंने उसे टाइमलाप्स के अंदर डाल दिया है आप लोग को समझाना काफी मुश्किल होने वाला था इस आइरन फाम का हाट बनकर एकदम रेडी हो चुका है और अभी पूरा ओन हो रखा है सबसे पहले तो चलकर मैं इसे आफ कर देता हूं क्योंकि इसे आफ करना पहुत जरूरी है अगर यह आन रहा और मैंने आइरन फार्म बनाना शुरू कर दिया ना तो आइरन गोलम से स्प पॉन ना हो सके बेसिकली नॉन स्पॉनेबल ब्लॉक्स होते हैं तो यह लगाना बहुत जादा जरूरी होता है और जैसा कि मैंने बोला था हमें कैसा आइरन फार्म बना रहे हैं जिसे आप अपनी मर्दी से आन या उफ कर सकते हैं आप लोग देखी सकते हैं इस लिवर को अगर आप अन करेंगे तो आइरन फार्म अन हो जाएगा इसको अगर आप अफ कर देंगे तो एक सेकंड के बाद आइरन फार्म खुदी आप हो जाने वाला है आप लोग देख सकते हैं पल्स जा चुकी है तो अब बार यह आती है गाइस विलेजर्स और जॉम्बी के जरू करती है इन ट्रैप DOOR की वज़ा से विलेजर्स जोए भाहर के इन वाले है तो एटसी फीचर की जिसको बनाना बहुत जरूरी है इन ट्रैप Doors के बिना आयरें फार्म का फंक्षन करना बहुत जादा ब्रीडर जिससे प्रेडियूस होते हैं बहुत सरी विलेजर्स बस हमें कुछ नहीं करना है इस पूरे रेलवे लाइन को हमें विलेजर विलेजर्स से कनेक्ट करना है पहाँ पर एक बटन दबाना और विलेजर सीदह आजाएगा हमारे आयरन पांप के इंदर as simple as that तो guys सबसे पहले villager breeder बनाना इसलिए बहुत जादा awesome बात होती है अब यार railway line को villager breeder तक पहुचाना भी काफी बड़ा challenge था क्योंकि बीच वीच में ऐसे hills आने में लगे वे थे जिस पर बार-बार decide करना था कि कहाँ पर redstone block लगाना है और कहाँ पर नई लगाना basically power rails का use जो है न काफी ध्यान से करना था और पूरा अगर हम सही से यूजने करने वाला है और विलेजर ठीक से पहुचने वाला नहीं है अब सामने बस एक बटन दिखरा हुगा आपको एक डिस्पेंसर के ऊपर उस बटन को जैसी में प्रेस करूँगा यहां से विलेजर जाएगा कि हमारा पहला विलेजर सक्सेस्पुली वहां तक पहुच चुका है मतला हमारी रेड्स्टोन लाइन अक्छे से काम कर रही है तो अब भी तक तो यह ठीक जा रहा है तो यार देखा आपने आईरन पाम के अंदर अपने विलेजर को लाना कितना असान होता है अगर आपके पास विलेजर बीडर पहले से है तो अब फटाफट से जाकर मैं उपर देखता हूँ कि हमारे विलेजर भाईसाब की लैंडिंग ठीक से हुई भी है या फिर नई और गैस आप लोग देख सकते हैं हमारा विलेजर एक्टम आराम से लैंड हो चुका है और वो कार्टोग्राफर बन चुका है तो यार बहुत ही अब पर ने चुका है और एक दूसरे के सरफर कर बैठे हुए मुझे जल्दी से माइन काट तोड़नी पड़ेगी अब लुग देख सकते हैं तीनों विलेजर को हमने ट्राप कर दिया अब बस इसी तरह मुझे बाकी के बलॉक्स के अंदर भी बिलेजर को लेकर आना और प जॉंबी इसको मारने में और मरते मरते बचा फिर भी मैं जॉंबी को नई डाल पाया उसके ब्लॉक के अंदर यहां पर यहां पर इस आप स्पॉन हो गए हैं पूरे आर्मर के साथ में तो अब दिन में मैं इसे ले जाकर आराम से डाल सकता हूं अब गाईस आप लोग देखी जॉंबी आराम से फस चुका है भी हैं से कभी भाड़ने निकलने वाला है अब मैं जल्दी से इसको नेम टाग देता हूं जिससे कि यह जॉंबी डी स्पॉन ना हो जाए अब मैंने से सब्सक्राइब का नेम टाग दे दिया है गाईस और आप लोगों से भी रिक्वेस्ट कि अगर आप चैनल पर नए हो तो जल्दी से सब्सक्राइब करते हैं कि इस फार्म को बनाने में बहुत मैंने लग रही है और आपको टेकाडरॉन पर आपको इंडिया के बिगेस फार्म देखने को मिलने वाले हैं फ्यूचर में भी मैं सारे फार्म इंडिया के सबसे बड कि अगर आपको इ अग्यूचर में सारे से साली कि घड़ हो ती र wartगा हैं कि अगष हैं कि अगते हैं कि अगैं चार्म और की झाँ में आपकोंधिया का। कि यह वहल तो कि धनानЕТ झाल झाल So guys, finally, इतनी महनत के बाद, literally यार, बहुत महनत लग गई इसमें, मैंने पूरा आईरन फार्म बनाकर रेडी कर लिया है, इंडिया का बिगेस्ट आईरन फार्म अभी आप लोग मेरे पीछे देख रहे हैं, just have a look guys, नीचे से उपर तक इसके अंदर 10 लेवल्स हैं, 5 लेवल्स पांच लेवल्स दूसरी साइड, basically guys, 10 फार्म से भी ज़्यादा पावर्फुल फार्म है, नॉर्मली सब लोग अपने वर्ल्ड में चो आईरन फार्म बनाते हैं उससे 10 टाइम ज़्यादा पावर्फुल, मतलब की एक आईरन फार्म की जगा हमने 10 आईरन फार्म स्टैक कर अब guys, अगर इस से ज़्यादा बड़ आरन फार्म किसी के वर्ल्ड में होना तो आप लोग मुझे कमेंट करकर ज़रूर बताना, क्योंकि मुझे बिल्कुल पता नहीं रहता है, मैं ज़्यादा वीडियो देखता नहीं हूं YouTube पर, but anyway, इसको बनाने में बहुत मैनत लगी है और मुझे पता है, आप लोग सोच नहीं होगे कि चार ब्लॉक्स किसले रखे हैं, guys, यहाँ पर चार ब्लॉक्स मैने इसले लगाए हैं, क्योंकि यहाँ पर हम लोग बनाने वाले हैं किलिंग चेमबर, yes, guys, अब मैंने पूरा फार्म तो बना दिया, बड़ अब इदर किलि किलिंग चेमबर, और उसके बाद में आप लोग को दिखाने वाला हूँ कि एक घंटे के अंदर हमारा जायंट विगेस्ट आरेंट फार्म कितना सारा आइरन हम लोग को देने वाला है, मतलब एक बर देखो फिर से, कितना ज्यादा ही आईरन फार्म की पूरा फ्रेम के अं अर्वाल के अचेमबर के ने वाला है एक बड़ा सा क helmets लोग बनाने वाले वाले चाहेंगे उन्डरा आउर निसके अनदर आप लोग सारा आरेन स्टोर करने वाले, और पस उसके बाद मे फदा में वाड् किलिंग चिंबर बनाना बहुत जादा एसिय है आपको व्रश कर दिए चारो तरफ हो ब Bai Bai 마무ी सिंगलingo के अंधर एक सिंपलसा इन लो की कवार कर शोर सफ बना utilization तो आप लोग देख सकते हैं, हमारा किलिंग चेंबर बनकर हो चुका है एकदम रेडी, बीच में है लावा वहां पर आइरन गोलम यहां से बैकर जाने वाले और लावा के अंदर मर जाने वाले उसके बाद उनका जितना आइरन ड्रॉप होने वाला नीचे होपर कलेक्ट कर जो कि हमारा सीधा चेस्ट के अंदर जाकर कलेक्ट हो जाएगा तो काफी सिंपल डिजाइन है आप लोग देख सकते हो कुछ इस तरह से आप लोग को दिखा देने वाला हो कि हमारा अंदर से रूम कैसा देखता है मैं यहां पर सोड़ा सा डेकोरेशन कर रहा है फ्यूचर म अपना आयरर्म पाम कितना जाधा एपीचेंट है तो पहले मैं आप लोग को 15 मिनेट एफ्क कर दिखाने वाला हो फिलाल उसके बाद हम लोग देखने वाले हमारे पास कितना आयरर्म जमा हो जाने वाला है और अगले आने वाले एपिसोड के अंदर मैं पूरा गाई एक घ और वो लोग किल होते जा रहे हैं कंटिनिसली हमारे किल चेंबर के अंदर अब जहां तक मुझे लगता है लगबग लगबग हमें 15 मिनट के अंदर 3000 आइरन के इंगट्स मिलने चाहिए क्योंकि एक गंटे के अंदर हमें 12000 आइरन प्लस मिलने वाला है तो उस हिसाब से 15 पूरे होने वाले हमें उतना आइरन मिल पाता है या फिर नहीं मिल पाता है तो यहां पर लगबग 15-17 मिनट में एक के तो कर लिया और गाइस अब टाइम है जिसका आप लोग शायद पूरे अपिसोड के अंदर वेट कर रहे होंगे दिखाने का कि आपको 15-20 मिनट के स्टोरे सेक्शन के अंदर और हेर भी गो गाइस जस्ट हाव लुक मैंने कुछ कुछ पॉपी यहां से हटा दिये बट फिर भी इतने सारे इसके अंदर बचे और इतना सारा आइरन अपने पास है लगबग एक डबल चेस्ट वर के जिसका मतलब है गाइस कि इसके अंदर ल 12,000 डारे इंकट्स मिलने वाले तो यार कितना जादा ओसम फाम ही मैंने अब तक इतना बड़ा फाम अपनी लाइफ में नी बनाया है माइनक्राफ के अंदर तो अगर आपको यह वीडियो पसंद आई है तो यार वीडियो को लाइक ज़रूर करना और अगर आप चैनल पर आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना क्योंकि आने वाले टाइम में टेकाट्रॉन के उपर इंडिया के सारे ही फाम बिगेस्ट आने वाले है येस गाइस साही सुना आप लोगोंने आई होप आपको यह वीडियो पसंद आई है थैंक्स पो वाचिंग